हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं SK vs SL के बीच में जो मैच खेला जाने वाला है सीपीएल का आज का। दोस्तों आप सभी को पता है जैसे टाइफाइड फीवर से थोड़ा सा सफ़र कर रहा था मैं, लेकिन अभी क्या है कि मॉर्निंग में थोड़ा सा अच्छा फील कर रहा था, तो मैंने सोचा वीडियो बना लेना चाहिए, क्योंकि डाटा मैंने रात में रेस्ट करते करते कलेक्ट कर लिया था और आप लोगों से भी थोड़ा कनेक्टिविटी फ़ील करना बहुत ज़रूरी है इस समय पे, तो इसलिए मैंने वीडियो बनाने की सोची और अभी के लिए थोड़ा सा अच्छा फील कर रहा हूँ, डेट्स वाई मैंने वीडियो बनाने की सोची है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये थोड़ा सा वेन्यू चेंज हुआ है, ब्रायन लारा स्टेडियम ट्रिनिडाड का स्टेडियम, अब वेन्यू थोड़ा चेंज हुआ है। तो एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि आफ्टर टॉस की जो भी अपडेट आएगी इस वीडियो के बाद जो भी न्यूज़ आएगा वो सारी चीज़ें हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करेंगे बिल्कुल फ्री में। तो अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़रूरी है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया गया है। तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। ठीक है, अब देखो पिच रिपोर्ट की हम बात कर रहे थे तो यहाँ पर डोमेस्टिकली जो मैचेस खेले गए हैं 141 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है और एक भी बार, एक भी बार 190 के पार स्कोर नहीं गया है। मैक्सिमम टाइम स्कोरिंग यहाँ पे जो रहा है वो 150 के बिलो ही रहा है। तो इसलिए यहाँ पर आप ये मान के चल सकते हैं कि ये एक बैलेंस्ड विकेट है। स्पिन और पेस की अगर हम बात करें तो रिसेंटली जो यहाँ पे मैचेस खेले गए हैं वो आप देखेंगे तो एक सौ चौवन यहाँ पे स्कोरिंग हुआ, यहाँ पे थोड़ा लो स्कोरिंग गेम हुआ। और यहाँ पे आप देखेंगे तो 107 थोड़ा सा लो स्कोरिंग गेम। इंडिया वाला और वेस्ट इंडीज़ वाला ये रिसेंटली मैच खेला गया है जिसमें इंडिया की टीम थोड़ा स्ट्रॉन्ग फेवर रखती थी, इन्होंने अच्छे रन बनाए, लेकिन देखो ये फ्रेश विकेट था तब, क्योंकि ये मुकाबले जो है ये सीपीएल के सितंबर 2020 के, और ये मुकाबला फ्रेश विकेट पे हुआ जहाँ पर छः विकेट फिर भी स्पिनर्स ने निकाले और आठ विकेट पेसर्स ने। और ओवरऑल अगर हम बात करें तो 25 विकेट स्पिनर्स और 18 विकेट पेसर्स ने। ठीक है, तो खास करके फर्स्ट इनिंग में स्पिनर्स को ज़्यादा हेल्प मिला हुआ है यहाँ पे, लेकिन हम ये कह नहीं सकते क्योंकि देखो ओवरऑल अगर हम देखें तो स्पिनर्स ने अच्छा किया है, लेकिन जब फ्रेश विकेट पे मैच हुआ था वहाँ पे पेसर्स ने ज़्यादा विकेट निकाले, बट इसका मतलब ये नहीं कि स्पिनर्स को आप नहीं लेंगे। यहाँ पे स्पिनर्स ने भी छः विकेट निकाला है, तो विकेट टेकिंग स्पिनर और जिनका मैचअप बनता है वैसे स्पिनर्स को आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। किनका मैचअप बनता है, कौन विकेट टेकिंग स्पिनर है, आगे हम डिस्कस करेंगे। दोनों ही टीमों का अगर हम बात करें हेड टू हेड रिकॉर्ड, तो अभी तक चौदह मुकाबले खेले गए जिसमें से आठ मुकाबले एस एल के की टीम ने और एस के एन की टीम ने छः मुकाबले जीते हैं। दोनों ही टीम के बैटिंग बॉलिंग स्टाइल यहाँ पे आप देखोगे तो पहले तो ये देखो कि सेंट लूसिया की टीम ने छः में से चार हारे हैं, दो जीते हैं। एस सेंट किट्स की टीम ने सात में से दो जीते हैं और तीन हारे, दो नो रिजल्ट रहा है। अब देखो यहाँ पर इनकी टीम में तीन लेफ्ट हैंडर है सेंट किट्स की, सेंट किट्स की टीम में। यहाँ पे जो ऑफ स्पिनर है रास्टन चेज, हो सकता है ये लैरी एडवर्ड को हटा के यहाँ पे मार्क डेल को खिला लें, जो कि ऑफ स्पिन गेंदबाजी भी करेंगे इनके सामने, प्लस बैटिंग बैकअप भी देंगे, तो इनकी टीम थोड़ी मजबूत होगी। तो मुझे लगता है अगर वो इंजर्ड नहीं होंगे तो वो खेलेंगे। और यहाँ पे कारमाइकल, क्योंकि यहाँ पे सब राइट हैंडर है मैक्सिमम, तो ये अच्छी खासी ओवर की बॉलिंग डालते हुए दिख सकते हैं जिनके ओवर कट रहे थे।
ठीक है, अगर हम बात करें एस एल की playing eleven with recent score, तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं Johnson Charles, du Plessis, Roston Chase, David Wiese, Alzarri Joseph, Kesrick Williams, जिसमें से रास्टन चेस का फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है और कैसिक विलियम्स तो मतलब अंदर बाहर होते रहे, इस वजह से थोड़ा फॉर्म नहीं दिखा पाए, बट फर्स्ट इनिंग में ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बात रही प्रीमस ने अच्छा परफॉर्म किया, फॉर्डे ने अच्छा परफॉर्मेंस किया लास्ट मैच में। बाकी फाफ डुप्लेसिस अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं, जॉनसन चार्ल्स भी अच्छे फॉर्म में ही दिख रहे हैं। टिम डेविड को प्रमोट किया गया था लास्ट मैच में, बट फिर भी कुछ खास नहीं कर पाए। इनकी टीम से अगर हम बात करें कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है और कितने ओवर की बॉलिंग करता है, Roston Chase, Alzarri Joseph, M Forde power play में, डेथ में अल्जारी जोसेफ, डेविड वीजा और कैसिक विलियम्स, यही तीन आपको दिखेंगे जो अच्छे खासे ओवर की बॉलिंग डालेगा इनकी टीम से अल्जारी जोसेफ, उसके बाद David Wiese and Kesrick Williams के चांसेस हैं क्योंकि ये मेन बॉलर हैं अल्जारी जोसेफ के बाद। उसके अलावा रास्टन चेस का मैचअप अच्छा है तो हो सकता है ये आपको अच्छे खासे ओवर की बॉलिंग डालते हुए देखें पूरे चार ओवर के सामने लेफ्ट हैंडर्स अगर टिके रहें तो ठीक है। वैसे लास्ट तीन मैचेस से इन्होंने थोड़ा शेयर किया। इसके अलावा जो बचे ओवर्स हैं वो प्रीमस और फोर्ड में थोड़ा सा शेयर होगा, और अगर जो है मार्क दयाल खेलते हैं तो वो भी ओवर शेयर करके थोड़ा एक आध ओवर डाल सकते हैं, और वो शेयर होगा फोर्ड और प्रीमस में से, या इनमें से कोई महंगा साबित होगा तो उनमें से, ठीक है। अब इनके बेंच के प्लेयर्स के आप रिसेंट स्कोर देख सकते हैं, और जो इनके स्टैट्स वाइज प्लेयर हैं जैसे जॉनसन चार्ल्स स्टैट्स अच्छा रखते हैं, और यहाँ पे Faf du Plessis, Tim David stats अच्छा रखते हैं, यहाँ पे Roston Chase, Mark Deyal, David Wiese का स्टैट्स अच्छा है, उसके बाद अल्जारी जोसेफ, जे स्कॉट कगलिन और कैसी विलियम्स का रिकॉर्ड अच्छा है। अब बाकी जो न्यू प्लेयर खेलेगा उसका स्टैट्स आप लोग देख सकते हैं, या फिर टेलीग्राम से जुड़े हैं तो मैं वहाँ पर वैसे भी भेज देता हूँ। यहाँ पे एसकेएन की playing eleven with recent score की बात करें तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं Andre Fletcher, Evin Lewis, Dewald Brevis, Pretorius, DJ Bravo, Rashid Khan, Akila Dhananjay. But इनकी टीम से एवन लेविस का फॉर्म अच्छा नहीं है, डेवल्ड ब्रेविस ने कुछ खास नहीं किया, प्रिटोरियस ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, ब्रावो ने भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, बाकी रशीद खान तो अभी आए हैं, धनंजय ने भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, फ्लेचर ने एक मैच छोड़ दो तो बाकी सब मैच में परफॉर्मेंस किया है, ठीक है। अब इनकी टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर पता चल गया। लास्ट मैच में दो ओवर की गेंदबाजी रदरफोर्ड ने डाली थी, जिसमें से ये महंगे, सॉरी क्योंकि डी जॉनसन महंगे साबित हुए थे तो इनको दो ओवर मिली थी। बाकी ये जो लेफ्ट हैंडर और राइट हैंडर का कॉम्बिनेशन है, अगर लेफ्ट हैंडर आउट होंगे तो हो सकता है लेफ्ट हैंडर ही आएंगे जैसे लास्ट मैच में आए थे, और अगर राइट हैंडर आउट होते हैं तो डेवल्ड ब्रेविस आपको ऊपर दिख सकते हैं, ठीक है। ये राइट हैंड और लेफ्ट हैंड कॉम्बिनेशन के ऊपर डिपेंड करेगा। अब इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है और कितने ओवर की बॉलिंग करता है। एस के इनकी टीम से अगर हम बात करें तो D Jansen, Carmichael, Pretorius power play में, डेथ में प्रिटोरियस, ब्रावो और रशीद खान। अगर डी जॉनसन पावर प्ले में एक आध विकेट निकाल लेते हैं तो ये भी आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए दिख सकते हैं, बट अभी के लिए स्टार्टिंग में इन्होंने डेथ में की थी, अभी इनके पास है प्रॉपर डेथ बॉलर्स तो ये लोग कर रहे हैं। इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर की बॉलिंग डालते हैं रशीद खान, अकीला धनंजय, उसके बाद डीजे ब्रावो और प्रिटोरियस, ये चार अच्छे खासे ऑप्शन है जो बॉलिंग डालेंगे। कारमाइकल के मैचअप बनते हैं, अगर इनकी टीम ने इनको बॉलिंग दिया तो अच्छे खासे ओवर डाल सकते हैं, अदरवाइज इनको ओवर कटे हुए हैं। और रदरफोर्ड का कंफर्म नहीं रहता, लास्ट मैच में महंगे साबित हो रहे डी जॉनसन, तो इनको ओवर डाल डाल दिया था, बट चांसेस ज़्यादा है कि डी जॉनसन ही बॉलिंग डालेंगे अच्छे खासे, ठीक है, इन चारों के बाद। उसके बाद इनके भी बेंच के प्लेयर आप देख सकते हैं। इनके जो स्टैट्स है देखो एंड फ्लेचर का स्टैट्स अच्छा है यहाँ से, एवन लेविस का, रदरफोर्ड का स्टैट्स अच्छा है, उसके अलावा ड्वेन ब्रावो और ड्वेन पिटोरियस का स्टैट्स अच्छा है। यहाँ से कॉट्रेल, डोमिनिक ड्रेक्स और अकीला धनंजय, इन लोगों का स्टैट्स अच्छा है। बाकी कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो आप उसका स्टैट्स यहाँ पे देख सकते हैं, ओवरऑल स्टैट्स और रिसेंट फॉर्म भी दिख जाएगा। और अगर आप टेलीग्राम से जुड़े तो मैं वहाँ पे वैसे भी स्टैट्स भेज देता हूँ। अब देखो मतलब जो न्यू प्लेयर्स के स्टैट्स हेड टू हेड की बात करेंगे, जब दोनों टीमें आपस में खेलती है तो कौन से प्लेयर का परफॉर्मेंस निकल के आता है। एस एल के की तरफ से रास्टन चेस, जॉनसन चार्ल्स और एस के एन की तरफ से एवन लेविस का रिकॉर्ड अच्छा है हेड टू हेड में। और बाकी एस एल के की तरफ से बॉलिंग से Kesrick Williams, Scott Kuggeleijn, Alzarri Joseph का रिकॉर्ड अच्छा है। यहाँ पे कॉट्रेल और जगेसर का रिकॉर्ड थोड़ा सा डिसेंट है। इसके बाद यहाँ पे वेन्यू स्टेट्स, जब जब दोनों टीम के प्लेयर्स एक साथ नहीं खेलते हैं, मतलब एक साथ खेले ना खेले वो अलग बात है, इस ग्राउंड पे खेलते हैं चाहे किसी भी टीम के लिए या किसी भी टीम के अगेंस्ट खेले, पर्टिकुलर प्लेयर का रिकॉर्ड कैसा है वो देखते हैं। तो एस एल के की तरफ से डी ब्रावो, ये डेरेन ब्रावो है, उसके बाद एंडर फ्लेचर, रास्टन चेस, और उसके बाद मार्क दयाल का रिकॉर्ड अच्छा है। यहाँ से जोशुआ डी सिल्वा का रिकॉर्ड अच्छा है, बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। और एस एल के की तरफ से अगर बॉलर्स की बात करें तो कुगलाइन का रिकॉर्ड अच्छा है और बाकी यहाँ से डीजे ब्रावो, कॉट्रेल और रशीद खान का रिकॉर्ड अच्छा है। बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। हमने हेड टू हेड स्टैट्स देख लिया, प्लेयर्स का रिसेंट फॉर्म देख लिया और हर एक प्लेयर का ओवरऑल स्टैट्स देख लिया। अब हम देखेंगे कौन सा बैट्समैन किस बॉलर के सामने स्ट्रगल करता है। यहाँ पे एवन लेविस कैसिक विलियम्स से तीन बार आउट जरूर हुए हैं, लेकिन चौवन गेंद में सौ रन भी बनाए। इसके बाद D M Bravo, Darren Bravo, Kesrick Williams से तीस गेंदों में तीन बार आउट हुए हैं और पैंतालीस रन बनाए। बाकी सब एक एक बार आउट हुए हैं, ज़्यादा कुछ है नहीं। और यहाँ से अगर हम देखेंगे तो जॉनसन चार्ल्स को कॉट्रेल ने तीन बार ज़रूर आउट किया, लेकिन चौंसठ गेंद में तिरानवे रन दिए। वहीं डीजे ब्रावो तीन बार ज़रूर आउट किए हैं तैंतीस गेंद में, लेकिन बावन रन दिए। प्रिटोरियस ने इनको एक बार आउट किया। डेविड वीज़ा को डीजे ब्रावो ने अट्ठाईस गेंद में चार बार आउट किया हुआ है। वहीं फाफ डु प्लेसिस को डीजे ब्रावो ने दो बार आउट किया पच्चीस गेंदों में। मार्क दयाल को कॉट्रेल ने आठ गेंदों में दो बार, बाकी सबने एक एक बार आउट किया हुआ है यहाँ पे टिम डेविड और रास्टन चेस को। तो ज़्यादा कुछ है नहीं अभी के लिए जो है यहाँ पे जॉनसन चार्ल्स का, डेविड वीज़ा का, फाफ डु प्लेसिस का, मार्क दयाल का और यहाँ से एवन लेविस और डीएम ब्रावो का। बाकी अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करेंगे, लेकिन एक चीज़ जो मैं आपको नोट कराते हुए चल दूँ कि ये सीपीएल के मैचेज हैं। देखो सीपीएल के मैचेज में कुछ भी हो रहा है, किसी भी प्रॉपर गेंदबाज का ओवर कट हो जाता है, किसी भी बैट्समैन को सरप्राइजिंगली डिमोट कर दिया जाता है, प्रमोट कर दिया जाता है, तो वो एक रिस्क बना रहेगा। अभी तक जो सीपीएल का एक्सपीरियंस रहा है मेरा वो बता रहा हूँ। और सीपीएल का मैच, ये वाला मैच और ज़्यादा क्यों रिस्क की कैटेगरी में आता है, क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन में और ऑलराउंडर सेक्शन में मिला के छः से सात प्लेयर अच्छे हैं, जिसमें से हम सिर्फ पाँच प्लेयर को ले पाएंगे। बचे तो एक, एक से दो प्लेयर अगर उनमें से किसी ने भी परफॉर्म कर दिया तो टीम एवरेज हो जाएगी, तो ये एक रिस्क है। देखो एंडर फ्लेचर की बात करें यहाँ से, तो मैंने एंडर फ्लेचर को लिया है। जॉनसन चार्ल्स भी स्मॉल लीग के अच्छे ऑप्शन है, ये दोनों ही थोड़े हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, बट इस सीजन दोनों का ही परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, दोनों ने ही लगातार रन बनाए कंसिस्टेंट तरीके से। थोड़ा सा स्लो विकेट को देखते हुए, अगर स्लो विकेट नहीं, क्योंकि देखो इतना ज़्यादा हाई स्कोरिंग वेन्यू नहीं है, तो मैंने जॉनसन चार्ल्स को ड्रॉप कर दिया, क्योंकि विकेट कीपिंग डी डिक्वेला कर रहे हैं इनकी टीम से और यहाँ एंडर फ्लेचर ही कर रहे हैं विकेट कीपिंग।
तो अगर जैसे कि इतना ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच नहीं होता तो एंड्रू फ्लेचर विकेट कीपिंग से भी कुछ पॉइंट्स दे सकते हैं, तो मैंने इनको लिया। हालांकि जॉनसन चार्ल्स भी स्मॉल लीग में अच्छे पिक हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम सबको नहीं ले पाएंगे, तो मैंने इनको मिस किया हुआ है। बाकी नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। यहाँ से देखो फाफ डु प्लेसिस एक बैटिंग सेक्शन में अच्छे प्लेयर हैं जो कि क्वालिटी प्लेयर हैं। थोड़ा सा फॉर्म गड़बड़ रहा था रिसेंटली, लेकिन अभी सीपीएल में अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। और एविन लेविस स्ट्रगल कर रहे हैं थोड़ा सा, अच्छे बल्लेबाज हैं नो डाउट, बड़ा स्कोरिंग करने की क्षमता रखते हैं वो भी तेज़ी से, लेकिन इस समय थोड़ा फॉर्म गड़बड़ है, बट हमारे पास कोई और ऑप्शन भी नहीं है। ओपन करेंगे, मैंने इनको लिया हुआ है। उसके बाद रदरफोर्ड को लिया, हालांकि मैं रदरफोर्ड को लेना नहीं चाहता हूँ, बैटिंग बॉलिंग देखते हुए लिया, हालांकि ये भी कंफर्म नहीं है कि बैटिंग बॉलिंग डालेंगे कि नहीं। और डेवाल्ड ब्रेविस का प्रमोशन हो गया, अगर राइट हैंडर आउट हो गए एंड फ्लेचर तो फिर डेवाल्ड ब्रेविस का प्रमोशन होगा और इनका डिमोशन होगा, क्योंकि वो राइट हैंडर है और राइट हैंडर आउट हो रहे हैं तो राइट हैंडर का प्रमोशन होगा। तो उस सिचुएशन में एक रिस्की ऑप्शन हो जाते हैं, लेकिन अभी के लिए हमारे पास कोई और ऑप्शन भी नहीं है। आप डेरेन ब्रावो को ले सकते हो no doubt. Surprisingly last match में इन्होंने क्विक स्कोरिंग की थी, जिसके लिए जाने नहीं जाते हैं, ये जाने जाते हैं एंकरिंग करने के लिए, जो कि रन बॉल क्रिकेट खेलते हैं most of the time. But last match में इतना ज़्यादा हाई स्कोरिंग सॉरी इतना ज़्यादा रन नहीं चाहिए था, तो इन्होंने रिस्क लेके अच्छे शॉट्स खेले थे। लेकिन एक चीज़ है कि अगर इनकी टीम चेस करे तब आप इनको ले सकते हो, क्योंकि तब तो एक चीज़ कंफर्म है कि रदरफोर्ड से ऊपर डेरेन ब्रावो ही आएंगे, तब आप डेरेन ब्रावो को ले सकते हो। लेकिन अगर यहाँ से खेल गए मार्क दयाल, तो रदरफोर्ड और डेरेन ब्रावो दोनों को छोड़ना है और मार्क दयाल को लेना है, क्योंकि सामने तीन लेफ्ट हैंडर है, ऑफ स्पिन गेंदबाजी कर सकते हैं और बल्लेबाजी से सीपीएल में अपने आप को कई बार प्रूफ कर चुके हैं। इवन कैप्टनसी ऑप्शन भी ग्रैंड लीग में मिनी जीएल में अच्छे रहेंगे। लेकिन अगर इंजर्ड है, नहीं खेला रहे हैं तो वो अलग बात है, तो हमें मजबूरी में इन दोनों में से किसी एक को उठाना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। अभी के लिए रदरफोर्ड को लिया जो मैंने आपको बताया। नीचे डेवाल्ड ब्रेविस का प्रमोशन डिमोशन हो रहा है और फॉर्म भी नहीं है, तो पता नहीं कैसे क्रिकेट खेलेंगे, तो इसलिए फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा रिस्की ऑप्शन होता है, तो अभी के लिए मैंने छोड़ दिया है। मिनी जेल में जरूर ट्राई कर लेना। और अगर आप इनको ट्राई कर रहे हो तो एक चीज़ का ध्यान रखना कि फिर आप एंड्रू फ्लेचर को ना लो, क्योंकि फिर एंड्रू फ्लेचर अगर जल्दी आउट होंगे तभी इनका प्रमोशन होगा, क्योंकि राइट हैंडर है, ऐसा क्रिकेटिंग सेंस कहता है। और जिस तरीके से इनकी टीम ने अभी तक किया है, अगर इनकी टीम ने उल्टा कर दिया तो फिर कह नहीं सकते, लेकिन ऐसा इनकी टीम ने किया है पास्ट में और क्रिकेटिंग सेंस भी यही कहता है, तो मिनी जीएल में ये चीज़ आप कर सकते हो, ठीक है। बाकी यहाँ से देखो रास्टन चेज थोड़ा सा आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं इस टूर्नामेंट में, बॉलिंग भी डाली है लेफ्ट हैंड के सामने, लेकिन मैचअप भी बनता है, लेकिन इनको जो है विकेट नहीं मिलते हैं और रन्स भी नहीं बना पाए हैं, ठीक है। बट फिर भी क्वालिटी प्लेयर है, सीपीएल में कई मरतबा अपने आप को प्रूफ कर चुके हैं, इसलिए मैंने अभी के लिए इनको लिया हुआ है। और एक चीज़ कि देखो रास्टन चेज के बॉलिंग करने के चांसेस हाई हैं इस मैच में मैचअप के अकॉर्डिंग। और उसके बाद अगर आप इनको नहीं लेना चाहते हैं जैसे लोगों ने किया है, तो आप इनकी जगह जॉनसन जॉनसन चार्ल्स को ले सकते हैं, जो कि एक सेफ ऑप्शन है, ठीक है। उसके बाद Darren Bravo sorry DJ Bravo wicket taking bowler, slower ones का वेरिएशंस का अच्छा खासा प्रयोग करते हैं डेथ में, चालाकी से गेंदबाजी करते हैं जिससे विकेट मिलने के चांसेस रहता है। फर्स्ट इनिंग में तो डेथ में आते हैं। सेम पथ पे ड्वेन पिटोरियस भी चलता है। ड्वेन पिटोरियस की बैटिंग थोड़ी ज़्यादा अच्छी है और इनसे ऊपर आएंगे बैटिंग करने, और डेथ में गेंदबाजी ये भी करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये भी वेरिएशंस का प्रयोग करते हैं, इनके पास भी उतना पेस नहीं है और डेथ में गेंदबाजी करते हैं ड्वेन ब्रावो की तरह ही, तो उनके भी विकेट मिलने के चांसेस अच्छे खासे बनते हैं। David Wiese the hundred the hundred tournament से ही अच्छे फॉर्म में, बल्लेबाजी हो गेंदबाजी हो, डेथ में भी आ रहे हैं और इनकी टीम इन पर भरोसा भी दिखा रही है, डेथ में गेंदबाजी दे रही है, तो ये भी एक मस्ट पिक रहेंगे।
इवन आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी बना सकते हो। रोशन प्रीमस और एम फोर्डे, देखो एम फोर्डे ने ज़रूर इंप्रेस किया हुआ था अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में, लेकिन अभी के लिए यहाँ पे इतना एक्सपीरियंस नहीं है जिसकी वजह से मैंने नहीं लिया है। लेकिन लास्ट मैच में तीन विकेट लिया तो ज़रूर बूस्ट मिला होगा इनको, तो आप ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन करोगे किसकी जगह, ये भी एक रिस्क, ये भी एक समस्या है। और रोशन प्रीमस को लास्ट मैच में बैटिंग में प्रमोट किया गया था और दो विकेट भी लिया था, तो इन लोगों को आप मिनी जीएल जीएल में ट्राई कर सकते हो। इवन जो रिस्क टेकर है वो स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा रिस्क ज़्यादा रहेगा क्योंकि इनको इतना एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है। बट मिनी जीएल जीएल में आप इनको ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग की बात करें तो देखो Rashid Khan, Alzarri Joseph must pick है, इन दोनों को मतलब लेके ही चलना है चाहे कोई भी नहीं हो। अल्जारी जोसेफ तो रन भी बनाते हैं फर्स्ट बॉलिंग में, तो ये आपके लिए कैप्टनसी मटेरियल भी है। Rashid Khan wicket taking bowler है। अब जो तीसरा ऑप्शन है उसमें आप अकीला धनंजय और कैसी विलियम्स में से किसी को ले सकते हो। मैंने अगर कैसी विलियम्स की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो मैं इनको ही लेके जाऊँगा क्योंकि फिर ये डेथ में आएंगे, और अदरवाइज़ डेथ में नहीं आए तो हमारी बैड लक। अदरवाइज़ आप अकीला धनंजय के साथ जा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे स्पिन को आ, वैसे भी इतना मतलब ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही हेल्प नहीं है, स्पिन को हेल्प है, तो हो सकता है ये अच्छे खासे विकेट निकाले और पूरे ओवर डालने के चांसेस भी हैं। बात रही कुगलाइन खेलेंगे तो वो मस्ट पिक है। अगर आप थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो कारमाइकल, जैसे मैंने आपको बोला कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने राइट हैंडर सब अच्छे हैं, बट इनकी टीम इनको उतना मौका नहीं देती है। लास्ट तीन मैचेस से एक एक ओवर ही दिया है। डी जॉनसन को थोड़ा रिस्क ले सकते हो तो ले लेना क्योंकि इनको ओवर कट रहे हैं लास्ट के कुछ मैचेस और डेथ में भी नहीं आ रहे हैं अब, तो इसलिए मैंने इनको नहीं लिया। बट ये एक अच्छे पिक है जो बैटिंग भी कर सकते हैं। अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी करे और पावर प्ले में एक विकेट मिल गया तो ये डेथ में भी दिख सकते हैं फिर, ठीक है। तो इनको आप जो थोड़ा ट्रंप पिक के तौर पर ट्राई करना चाहें तो इनको कर सकते हैं। एडवर्ड लेडी शायद ना खेलेंगे और खेलेंगे भी तो उतने अच्छे पिक नहीं क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर की भरमार है और ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। तो दोस्तों जो टीम बन रहा है कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी मैंने रशीद खान को दी है, वाइस कप्तानी मैंने थोड़ा रिस्क लेके चेस को दे दिया है, ठीक है। अगर आप इनको नहीं लेना चाहते हैं या नहीं कप्तान वाइस कप्तान बनाना चाहते हैं तो देखो स्मॉल लीग में और अच्छे ऑप्शन हैं। डेविड वीजा, क्योंकि न्यूट्रल विकेट है, डेविड वीजा, डेवन पिटोरियस की बैटिंग भी आ सकती है, और जॉनसन चार्ल्स या ए फ्लेचर जिसको भी आपने लिया हो विकेट कीपिंग सेक्शन में, ये लोग स्मॉल लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन अच्छे ऑप्शन है। ग्रैंड लीग में Evin Lewis, Faf du Plessis, Roston Chase, Alzarri Joseph first bowling में। इवन आप अल्जारी जोसेफ को तो स्मॉल लीग में भी कर सकते हो जब फर्स्ट बॉलिंग आए तो, तो क्योंकि इनका फॉर्म अच्छा चल रहा है, ठीक है। तो ये लोग स्मॉल लीग में ये तीनों और ग्रैंड लीग में ये चारों, ठीक है। अब ट्रम्प पिक की बात करें, ये मतलब as a captain as a vice captain. अब ट्रम्प पिक की बात करें जो स्मॉल लीग में या ग्रैंड लीग में आपके लिए ट्रम्प पिक का काम कर सकते हैं, हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड वाला, तो Dickwella, Dewald Brevis, Darren Bravo, D Jansen, Akila Dhananjaya, सबका सिचुएशन बताया कब किसको ट्राई कर सकते हो, किस सिचुएशन में ट्राई कर सकते हो, एक्सप्लेन किया अभी अंदर मैंने। बाकी इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करेंगे आफ्टर टॉस, सारी फैंटेसी टिप्स और फाइनल अपडेट, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में मिल गया था। तो थैंक यू सो मच दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना, और आप सभी का कल बहुत अच्छा अच्छा विशेष आया और मुझे बहुत अच्छा अच्छा बहुत अच्छा लगा कि आप लोगों ने इतनी विशेष की कि मैं जल्दी ठीक हो जाऊँ, और इसी वजह से शायद मैं वीडियो भी बना पा रहा हूँ। तो थैंक यू सो मच आप लोगों के सपोर्ट के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।